दोस्तों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्सरसाइज 6.1 से क्वेश्चन नंबर वन है। In the given figure line A B and C D intersect at O if A angle A O C plus angle B O E equal to कितना दे रखा? सेवेंटी दे रखा। एंड एंगल बी ओ डी कितना है? फोर्टी है। Find the B O E and reflex of C O E देखो, पहले तो आप देखो क्या क्या दे रखा है। एंगल ओ देखो हमारे पास क्या है? ए बी ए बी कहाँ है? ए बी ये लाइन है और सी डी सी डी ये है, ठीक है? इंटरसेक्ट कहाँ पे कर रही है? ओ पे कर रही है, बिल्कुल कर रही है, ठीक है? इफ़ एंगल अब हमें angle A O C plus angle B O E equal to कितना दे रखा? Seventy. A O C A O C ये वाला और B O E B O E ये, इन दोनों का सम कितना दे रखा? सेवेंटी। इन दोनों को मिला के सेवेंटी दे रखा, ओके? अब बी ओ डी एंगल फिर क्या दे रखा? बी ओ डी कितना है? फोर्टी। ये तो गिवन है हमारे पास। हमें फाइंड क्या करना, प्रूफ क्या करना, फाइंड क्या करना, angle B O E and reflex क्या बल, एंगल सी, ये रिफ्लेक्स एंगल सी ओ ई, ये हमें ढूँढने, मतलब फाइंड आउट करने, ठीक है, ये हमने, ओके। अब देखो सबसे पहले A O C plus B O, A O C और इन दोनों को मिला के दे, तो हमें पहले सी ओ ई निकाल देंगे भाई, एक लाइन है। अब देखो ऑनलाइन, अगर मैं देखूं ऑनलाइन ए बी, इस पे देखो यार ए बी, भाई एक लाइन पे जितना जो एक सीधी लाइन स्ट्रेट एंगल होता है ना, एक स्ट्रेट लाइन होती है, उसमें एंगल का जो होता है ना वो कितना होता है, एन वन एट्टी का होता है। सीधी लाइन कितनी होती है, वन एट्टी की है। अब दो तो हमें दे रखे, तो हम कह सकते हैं angle, angle A O C, angle A O C plus B O E, angle B O E, कौन कौन से एंगल बन रहे हैं, ए के बन रहा, ए के बन रहा, ए के बन रहा, तीन एंगल बन रहे एक स्ट्रेट लाइन पे, प्लस एंगल सी ओ ई, इनका सम होगा वन एट्टी। क्यों होगा, लीनियर पेयर, क्या होगा, लीनियर, लीनियर पेयर, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन पे एंगल बन रहे दो। अब इन दोनों को ऑलरेडी दे रखा, कितना दे रखा, सेवेंटी दे रखा, और प्लस हमारा सी ओ ई नहीं दे रखा वन एट्टी, ओके। अब हमें निकालना सी ओ ई, तो angle C O E equal to one eighty minus seventy कर दो, तो angle C O E equal to कितना आ जाएगा, वन हंड्रेड टेन आ जाएगा। अब मुझे रिफ्लेक्स निकालना था सी ओ ई का, तो reflex of C O E, reflex, देखो रिफ्लेक्स का मतलब होता है greater than one eighty less than three sixty, तो जिसका रिफ्लेक्स निकालना ना उसको ही थ्री हंड्रेड सिक्सटी से क्या करना, माइनस करना। जिस एंगल का रिफ्लेक्स करना होगा उसी को माइनस करना कितने से, थ्री हंड्रेड सिक्सटी से, बिकॉज ये होता है ग्रेटर देन वन एट्टी और लेस देन थ्री सिक्सटी, इनके बीच का एंगल होते हैं, तो थ्री सिक्सटी से माइनस कर दो तो क्या आ जाएगा, टेन में से और जीरो का जीरो, सिक्स में से वन गया फाइव और थ्री में से वन गया टू। तो रिफ्लेक्स ऑफ हम कह सकते हैं reflex of C O E equal to कितना है, टू हंड्रेड फिफ्टी आ गया। ओके, ये तो हमारा आ गया, लेकिन हमें नेक्स्ट क्या निकालना था, हमें बी ओ डी भी दे रखा है, ये कितना दे रखा हमें, बी ओ डी कितना दे रखा हमें, ये फोर्टी दे रखा। ठीक है, हमें निकालना क्या अब B O E, B O E हमारा क्या, बी ओ ई ये वाला एंगल। अब जब इसको देख रहे हैं आप कितना है, एक सी डी स्टेट पे। अब देखो सी डी पे देखो ये तीनों angle one two three angle कितना सी डी पे बन रहे कि नहीं बने, ये हमें पता है, ये हमें निकालना है, सॉरी ये पता है वो ये पता है। देखो तो क्या क्या एंगल बन रहे हैं हमारे ऑन, ऑन लाइन सी डी पे, ठीक है, ऐसे लाइन है वो एक, ठीक है, एक ये जा रही है यहाँ से सीधे, ये यहाँ और एक एंगल यहाँ है, तो ये तो हमने निकाल दिया सी ओ ई, ये क्या सी ओ ई है, ये हमने कितना निकाल दिया टू हंड्रेड फिफ्टी, ठीक है, नो सॉरी ये कितना है, रिफ्लेक्स नहीं है, हमने वन हंड्रेड टेन है, ठीक है, ये हमारा दे रखा ऑलरेडी फोर्टी, ठीक है, ये क्या हमारा दे रखा बी और ये डी है, ये ओ है, हमें निकालना बी ओ ई, ये वाला एंगल हमें निकालना है। देखो फिगर में यही तो है, आप फिगर देखो, ये एक लाइन जा रही है, ये इधर, ये इधर काट रहा, तो ये, ये हमें निकाल रखा है, ये कितना वन हंड्रेड टेन है, ये फोर्टी दे रखा, हमें ये निकालना है, ठीक है। तो अब देखो कैसे निकलेगा। अब लाइन सी डी में देखो, ऑन लाइन सी डी एक स्ट्रेट लाइन है, तो हमारा क्या है angle C O E plus B O E E plus B O D, angle B O D कितना है one eighty. Again same reason, linear pair है, एक सीधी लाइन पे, तो क्या आएगा लीनियर पेयर, ठीक है, क्या आएगा L I N E A R linear pair, ठीक है। अब देखो सी ओ ई कितना है वन हंड्रेड टेन दे रखा, B O E, B O E हमें पता नहीं है, बी ओ निकालना हमें, और बी ओ डी कितना दे रखा फोर्टी दे रखा, ये हो जाएगा वन एट्टी। इन दोनों को प्लस कर दो वन फिफ्टी हो रहा, हो रहा कि नहीं हो रहा, plus B O E equal to one eighty, पीछे जाएगा तो angle B O E transfer होके वन एट्टी माइनस कितना आ जाएगा वन फिफ्टी, तो angle B O E equal to कितना आ जाएगा हमारा थर्टी आ जाएगा। ओके।